This video is just for entertainment purpose. Everything said in this video doesn't mean to hurt anyone. Enjoy.
Hello friends, Mirchi news में आपका स्वागत है। तो आज हम थोड़ी सी बात करने वाले हैं didu से। didu से सवाल पूछने वाले हैं कि didu, आपको सच्चाई का कीड़ा है, आप बोलती हैं आपसे बातें डाइजेस्ट नहीं होती, आप सच्चाई बोले बिना रह ही नहीं सकती। तभी तो जो छोटी-छोटी बातें होती हैं, जैसे घर में राशन का सामान लेके आना या बड़ी बातें एसी लगवाना और या फिर प्रीतो के बेबी होने पर उनको गिफ्ट्स देना, तो हर बात आपको बोलनी ही पड़ती है यूट्यूब पे, क्योंकि आपको डाइजेस्ट नहीं होती हैं ये बातें। जो बातें बताने की भी नहीं होती वो भी आप बता डालती हो। अब आप अपने मायके आई हो, यहाँ पर रह रही हो और वहाँ पर अगर आप राशन का सामान ले आई हैं तो उसमें यूट्यूब पे चीख चीख के बताने की कौन सी बात है, लेकिन आप फिर भी बताएंगी, राइट? और ऐसे ही प्रीतो हैं, आजकल प्रीतो भी अपने व्लॉग्स में यही तो बताती हैं, मैं दूध लेके आई हूँ, दही लेके आई हूँ, घर का राशन का सामान लाई हूँ और अब तो मैंने अपने didu की तरह एसी भी लगवा लिया है। तो आप दोनों बहनें इतने सवालों के जवाब देते हो, इतने सवालों के जवाब देते हो, कभी-कभी तो उन सवालों के जवाब देते हो जो आपसे पूछे भी नहीं जाते हैं। अब ये तो आपसे किसी ने नहीं पूछा था कि didu आप इतने टाइम से अपने हस्बैंड के साथ यहाँ रह रही हो तो आपके घर में राशन का सामान कौन लाता है? पूछा था किसी ने? नहीं पूछा था। इवन जब आप ये बात अपने यूट्यूब पे बता रही थी तो आपके हस्बैंड ने भी बोला था कि आप ये बात भी यूट्यूब पे बताने की है, क्या ये भी कैमरे के सामने बताने की है? तो आपने कहा था हाँ, क्योंकि हम यहाँ रह रहे हैं तो सामान हम लेके आ रहे हैं तो ये हमें यूट्यूब पे बताना चाहिए। लेकिन जब इतनी बड़ी-बड़ी बातें हो जाती हैं तो वो आपको यूट्यूब पे नहीं बतानी चाहिए। अगर नहीं बतानी चाहिए तो शुरुआत ही क्यों करती हो? जब शुरुआत हुई थी तब तो आपने फटाफट बता दिया सबको, दहेज मांगा जा रहा है, कीचड़ है, ऐसे हैं वैसे हैं, लेकिन अब, अब कुछ भी नहीं बता रही हो, ऐसा क्यों? अब देखो, जब भी आपकी बारी होती थी आपकी मम्मी से कुछ लेने की तो आप दोनों बाहें फैला कर लेती थी। जैसे कि जब आप रहती थी कानपुर में और यहाँ आई हुई होती थी अपने मायके में, जब वापस जाती थी तो भर भर के लेके जाती थी, पूरा राशन का सामान तक लेके जाती थी। इवन अभी भी आप अगर आप चंडीगढ़ जाते हो तब भी आप अपने मायके से सामान भर भर के लेके जाते हो। और याद है आपको आपकी हाउस वार्मिंग पार्टी, गिफ्ट्स लिए थे ना, सबसे लिए थे, मायके हो या कोई भी, सबसे गिफ्ट लिए थे। तब तो फिर आपने बाहें फैला दी थी कि आने दो, आने दो, सारा सामान आने दो, मैं सब ले लूँगी। लेकिन अब जब प्रीतो की अपनी मायके से कुछ सामान लेने की बारी आई है तब आपको बड़ा याद आ गया दहेज वाला सिस्टम, लेने देने वाला सिस्टम, छोटे भाई को मेहनत करने पड़ेगी ये वाला सिस्टम। क्यों? क्या सिर्फ इस मायके पर सिर्फ और सिर्फ आपका ही हक है? क्या आप ही सिर्फ यहाँ से ले सकती हैं कुछ और प्रीतो का कोई हक नहीं है? क्या आपकी मम्मी सिर्फ आपको ही देना चाहती है, प्रीतो को कुछ भी नहीं देना चाहती?
प्रीतो के टाइम पे तो आपको बड़े रूल्स याद आ रहे हैं, अपने टाइम पे तो कुछ भी याद नहीं आया था। लेकिन हाँ, आपको ये ज़रूर याद था कि एसी अगर आपने लगवाया है तो प्रीतो से भी लगवाऊंगी। मैंने अगर अपने घर में एसी लगवा दिया है एक, तो अब दूसरा एसी लगवाने की बारी प्रीतो की है। चल प्रीतो, अलग रूम में सोएगी, मेरे एसी में नहीं सोना तुम्हें, तुम अपना एसी खुद लगवाओ और वहीं पे सोना, राइट?
पर सवाल अब ये है कि एसी तो लग गए, दो दो एसी लग गए, पर बिजली का बिल कौन भरेगा? अब बिजली का बिल भरेगा तुम्हारा भाई पप्पू। तो क्या तब आपको याद नहीं आया कि आपके भाई को उन दो दो एसी का बिल भरने के लिए और ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी? अब तो आप भूल गई। ये तो आपको सिर्फ तभी याद था जब प्रीतो के बेबी पे उनके फंक्शन पे गिफ्ट देने थे, तब तो आपने बड़ा जल्दी से बोल दिया कि अब मेरे भाई को बड़ी मेहनत करनी पड़ेगी उनको सामान देने के लिए, इतना कुछ देने के लिए। और अब जब दो दो एसी लगवा दिए हैं, उनका बिल भी आएगा, तो आपको याद नहीं आएगा कि बिल कौन भरेगा? देखो, आपके छोटे भाई पप्पू ने तो मजाक ही मजाक में, बातों ही बात में अपने व्लॉग्स में प्रीतो को बोल भी दिया कि एसी तो तुमने लगवा लिया है, अब इसका बिल कौन भरेगा? उस बेचारे ने तो कहने की कोशिश की, पर तुम दोनों की बुद्धि पर जो पत्थर पड़े हैं ना, वो नहीं उठ पाएंगे। अब डालो उसके कंधों पे और बोझ, है ना? तुम्हारी लैंग्वेज में बोल रही हूँ, तुमने ही बोला था तुम्हारे भाई को और मेहनत करनी पड़ेगी।
ओए सिड, अब की करा? हाँ, और तेरी मम्मी ने एसी लगवा दिया है, अब इसका बिल कौन भरेगा? और तेरी मौसी पहले ही एक एसी लगवा के बैठी थी, उसका बिल भरना ही औखा हो रहा था। सोते वो हैं कमरे में और बिल मेरे को भरना पड़ रहा है। अब ये देखो, वो तुम्हारी मौसी ने तुम्हारी मम्मी को आग लगा दी, एक और एसी लगवा दिया। अब दो दो एसी का बिल भरते भरते मैं तो मर ही जाना है। मेरी शादी भी करनी है। एक उस गधी के भाई को देख लो, वो लगा हुआ है पैसे कमाने के लिए अपनी बहनों के पीछे, और एक मुझे देख लो, मैं पैसे गवा रहा हूँ अपनी बहनों के पीछे। उसने तो ज्यों त्यों करके गधी को घर से बाहर निकाल दिया, चली गई वो तो अपने घर में, ढूंढ लिया उसने अपना घर। और मेरी बहन पहली आई, फिर दूसरी आई और कब्जा कर लिया है पहले एक कमरे पे, अब दूसरे कमरे पे भी। मुझे तो लगता है घर से बाहर निकाल के ताला लगाने वाली है घर में, दोनों की दोनों बैठ जाएंगी। अब मैं कहाँ जाऊंगा, मुझे शादी भी तो करनी है। अब मेरी बहन को देख लो, दोनों की दोनों क्या बोल रही हैं, अगले लॉकडाउन में शादी करेंगे मेरी। तो अब लॉकडाउन का इंतजार करूं, और लॉकडाउन ना हुआ तो, तो मेरी शादी नहीं होनी। हाँ, मैं तो कुंवारा ही मर जाना है। वैसे भी इनकी हरकतें हैं, वैसे ही कोई लड़की आने को तैयार नहीं है। जितना इन्होंने कीचड़ मचाया ना मेरे परिवार का और अपने ससुराल वालों का, तो लड़कियां कहती हैं तुम तो हमारे घर का भी ऐसे कीचड़ मचवाओगे, इसलिए कोई आने को तैयार ही नहीं है। मैं क्या करूं?
तो अब पप्पू को होने लगी है टेंशन, क्योंकि एसी तो दो दो लग चुके हैं, पर उन दो दो एसी का बिल कौन भरेगा, क्योंकि अक्कू तो यहाँ आने नहीं वाले और भट्टू यहाँ से जाने नहीं वाले। तो फंस गया है कौन? पप्पू। बेचारा पप्पू, एक तो बिल भरने की टेंशन और दूसरा शादी की टेंशन। तो देखते हैं आने वाले टाइम में इनकी ये टेंशन कैसे सॉल्व होती है। चलो दोस्तों, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। Please like and share the video and subscribe the channel. Thank you for watching. Bye bye. फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।